नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में आज की इस वीडियो में हम आपको स्वीट बॉक्स यानि की मिठाई के डब्बे बनाने के बिजनस के बारे में पूरी जानकारी देंगे फ्रेंड्स हम सब जानते हैं कि चाहे छोटा शैर हो या बड़ा शैर हो हर जगे मिठाई की दुकान होती ही है और दुकानदार को मिठाई पैक करने के लिए डब्बे की जूरत तो पड़ती ही है मिठाई एक ऐसी चीज है जिसकी डिमांड पूरे साल रहती है चाहे कोई पार्टी हो फंक्शन हो बर्डे पार्टी हो बिना मिठाई के हमारा काम नहीं चलता है तो आप समझ ही रहे होंगे इसकी डिमांड कितनी ज्यादा है इसलिए अगर आप ये बिसनर शुरू करते हैं तो आप इस में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं और इस में आपको ज्यादा मार्केटिंग की टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी तो फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं दोस्तों अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादे क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला प्ली जैसे की स्वीट क प्लीज साथ दबा जो होता है उसको बनाने के लिए कौन सी मशीन का यूज हम करते हैं उसकी कीमत कितनी होगी इस बिजनस को अगर आप शुरू करते हैं तो कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा इसके जो रौ मटीरियल होते हैं उसकी ट्राइस क्या होती है इस बिजनस में क इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें तो चलो फ्रेंड्स अब देख लेते हैं कि मशीन का यूज़ करके स्वीट बॉक्स कैसे बनाते हैं दोस्तो इस मशीन का इस्तिमाल करके आप केक पेस्ट्री तथा मिठाई पैक करने का डबा बना सकते हैं अलग-अलग तरह के डबे बनाने के लिए सिरफ ड़ाई को चेंज करना होता है और हर तरह का डबा त्यार हो जाता है इस मशीन से ड़ाई चेंज करके आप पच्छी सो ग्राम से लेकर दो केजी केक तथा मिठाई रखने के लिए डबा असानी से बना सकते हैं जैसे कि हम सब जानते ही हैं मिठाई की डिमांड हमेशा मार्केट में बनी रहती है बिठाई को पैक करने के लिए डबे की जरूरत भी पड़ती है तो आप समझ सकते हैं कि डिमांड के एक हिसाब से अगर आप ये बिजनस शुरू करते हैं तो आप अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं इसके रो माटीरियल की प्राईस 20 रुपे से 27 रुपे प्रती किलो होती है अब एक केजी रो माटीरियल में एक ग्राम का 200 पीस बना सकते हैं तथा दो ग्राम का 450 पीस डबा बना सकते हैं एक ग्राम का पीस मार्केट में एक रुपे में बिखता है और दो ग्राम का पीस मार्केट में डेड़ रुपे से लेकर दो रुपे तक बिखता है अगर इस मशीन की production की बात करें तो यह मशीन एक घंटे में करीब 5000 पीस का production करती है इस हिसाब से अगर आप total calculation करते हैं तो एक घंटे में सारा खर्च काट कर 500 रुपे तक बचा सकते हैं इस तरह अगर आप दिन में 8 घंटे भी काम करते हैं तो असानी से 4000 रुपे एक दिन में कमा सकते हैं अगर आप ज्यादा production वाली मशीन लेते हैं तो आपका मुनाफ़ा भी बढ़ जाएगा स्क्रीन पे दिये गए नमबर से कॉंटेक्ट कर आप मशीन का प्राइस पूछ सकते हैं और इनसे मशीन भी ले सकते हैं रॉम माटीरियल के लिए आप इंडिया माट वेबसाइट पर विजिट कर आइडिया ले सकते हैं वहाँ पर अनेको सप्लाइर्स उपलब्द होते हैं इस बिजनस की ज्यादा जानकारी के लिए आप कंपनी के फोन नमबर पर कॉल कर कोई भी जानकारी ले सकते हैं कंपनी का कॉंटेक्ट नमबर हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है इस बिजनस में सारा मुनाफ़ा आप किस लेवल पर शुरू कर रहे हैं या आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी कैसी बना कर चलती है उस पर डिपेंट करती है इस बिजनस को अगर आप अच्छी तरह से चलाते हैं तो आप दिन में पांच हजार से लेकर दस हजार रुपे कमा सकते हैं अभी आपने देखा कि मशीन के इस्तेमाल करके स्वीट बॉक्स बनाना कितना असान है तो अगर आपको यह बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो देर मत करें अभी स्क्रीन पे दिये नमबर पे कॉंटेक्ट करें और मशीन पर चेस करके बिजनस शुरू करें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट करके जरूर बताना धन्यवाद